हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Class 11 chapter 6 work energy and power के एक और सेशन में आप सबका स्वागत है। पिछले सेशन में हमने कोलिजन के ऊपर थोड़ा सा एनालिसिस किया था, ठीक है। आज हम उसके ऊपर के एग्जांपल्स डिस्कस करने वाले हैं। पहला एग्जांपल कुछ इस तरह है, क्या है देखिए। देखो वो वीडियो आपको देखा होना चाहिए, ठीक है, तभी आपको ये सब समझ में आएगा जो मैं यहाँ पे शॉर्टकट्स अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आपने वो नहीं देखा तो प्लीज़ ये अगला वीडियो जो आप देख रहे हैं उससे अगले वाला वीडियो आप प्लीज़ देख लीजिए, जिसमें हमने कोलिजन एनालिसिस ऐसा हेडिंग दिया है, ठीक है। अच्छा, तो चलिए शुरू करते हैं। एग्जाम्पल क्या दिया है देखिए, example 6.12, slowing down of the neutron. Neutron को क्या करना है, स्लोइंग। कैसे देखिए, in a nuclear reactor a neutron of high speed typically ten raised to 7 meter per second must be slowed to the ten raised to 3 meter per second so that it can have a high probability of interacting with isotope of 92U235 and causing it to fission. बच्चों एक्चुअली में क्या होता है, न्यूक्लियर रिएक्टर का थोड़ा सा नॉलेज आपको दे दूं मैं। ये न्यूट्रॉन है, ठीक है, ये यूरेनियम के साथ कोलाइड करता है, जिसकी वजह से दो न्यूक्ली निकलती है। आ, मुझे दो नाम याद है, एक बेरियम और एक क्रिप्टॉन, और उसके साथ फिर तीन और न्यूट्रॉन निकलते हैं, ठीक है। और ये तीन न्यूट्रॉन फिर तीन और यूरेनियम पे स्ट्राइक होंगे, और फिर वहाँ से तीन और न्यूट्रॉन और ऐसे न्यूक्ली और ऐसा सब निकलेगा, ठीक है। ऐसा न्यूक्लियर रिएक्टर में होता है। अगर पहले रिएक्शन की बात करें जिसमें एक न्यूट्रॉन स्ट्राइक होता है और तीन न्यूट्रॉन और वो सब निकलते हैं, तो उसमें क्या होता है कि बहुत सारी एनर्जी भी उसके साथ निकलती है, बहुत सारी। हमें ये रिएक्शन से कोई काम नहीं, हमें सिर्फ किसका काम है, बहुत सारी हीट एनर्जी निकलती है, उसका ही हमें यूज़ करना है। बच्चों अगर आपको पता है तो आपने अब तक वो नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज के बारे में और अच्छी तरीके से पढ़ा होगा कि हमारे जो रिसोर्सेज है, एनर्जी रिसोर्सेज, कोल, पेट्रोलियम, वो सब अब धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। तो ऐसा माना जाता है कि ये जो न्यूक्लियर रिएक्टर में जो ये मैंने रिएक्शन आपको थोड़ी इंट्रोडक्टरी यहाँ पे समझाई ना, वो रिएक्शन से ये एनर्जी इतनी ज़्यादा निकलती है, इतनी ज़्यादा कि ऐसा माना जाता है कि आ, अगले 50 साल के बाद सब रिसोर्सेज जब ख़त्म हो जाएंगे ना, तब ये न्यूक्लियर रिएक्टर ही बचेगा जिससे हम एनर्जी ले रहे होंगे, ठीक है। अब करना क्या है देखिए, ये न्यूट्रॉन है, पहला जो है ये न्यूट्रॉन, ये किसके साथ कोलाइड हुआ, यूरेनियम के साथ। ये आपको दिख रहा है ना, ninety two U two thirty five, ठीक है। ये कोलिजन होने के बाद ये रिएक्शन हुई, लेकिन ये या ये न्यूट्रॉन तो अकेला इस यूरेनियम के साथ ही कोलाइड हुआ और बाकी के जो ये तीन न्यूट्रॉन निकले ना बच्चों, ये बहुत फास्ट होते हैं। अब होता क्या है कि ये इतने फास्ट होते हैं कि मटेरियल जहाँ पर रिएक्शन होता है वहाँ से बाहर चले जाते हैं, और अगर ये बाहर चले गए तो फिर और अगर जो यूरेनियम के साथ कोलिजन होने वाला था वो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये बाहर चले गए। तो कहने का मतलब क्या है कि हमें इन दो न्यू, तीन न्यूट्रॉन को स्लो करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? स्लो। यहाँ पर देखो आपको वेलोसिटी दी गई है, क्या है देखिए कि neutron of high speed typically ten raise to seven, ये तीन न्यूट्रॉन मैंने जो बोला ना जो निकल रहे हैं उनकी speed ten raise to seven होगी, लेकिन अगर उनकी स्पीड हम कम कर दे तो ऐसा पॉसिबल है कि वो मटेरियल के अंदर ही रहे और मटेरियल के अंदर के साथ फिर कुछ और यूरेनियम मटेरियल के साथ वो कोलाइड हो और ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस हो। ठीक है, ये तो सिर्फ नॉलेज की बात थी। अब बात करते हैं क्या है, क्या बोला गया है कि अगर हमें एनर्जी कम करनी है, किसकी, न्यूट्रॉन की एनर्जी कम करनी है, तो उसको किसी और के साथ कोलाइड करना होगा। तो यहाँ पे क्या दिया है देखिए, show that a neutron can lose most of its kinetic energy in an elastic collision. Okay, सबसे पहले तो इलास्टिक कोलिजन में वो अपनी काइनेटिक एनर्जी लूज करेगा, मतलब कि स्लो होगा। देखो काइनेटिक एनर्जी वेलोसिटी पे डिपेंड करती है और काइनेटिक एनर्जी कम हुई, कहने का मतलब वेलोसिटी कम हुई, हमें वेलोसिटी ही तो कम करनी है। With a light nuclei like deuterium और carbon which has a mass of only few times the mass of neutrons mass. मैं आपको बात बोल दूं, mass of deuterium is two times mass of neutron, ठीक है, और, uh, मास ऑफ कार्बन वो क्या है, वो सिक्स टाइम, सिक्स टाइम या तो ट्वेल्व टाइम ऐसा बोल सकते हैं, twelve time mass of neutron. ठीक है, फिर क्या बोला गया है, the material, material making up the light nuclei usually heavy water और graphite is called moderator. बच्चों मॉडरेटर मॉडरेट करता है, मॉडरेटर मॉडरेट करता है। अच्छा, क्या मॉडरेट करता है? स्पीड मॉडरेट करता है, किसकी? न्यूट्रॉन की। देखो मैं आपको थोड़ा और बोल दूं, ये मटेरियल है, यहाँ पर न्यूट्रॉन आया, ये है मॉडरेटर। मॉडरेटर के अंदर ड्यूटेरियम की न्यूक्ली होगी, किसकी? ड्यूटेरियम की। और ये कौन है? न्यूट्रॉन, जो ड्यूटेरियम के साथ कोलाइड होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, ये अपनी बहुत सारी काइनेटिक एनर्जी लॉस्ट कर देगा। कहाँ लॉस्ट करेगा? थोड़ी सी ड्यूटेरियम को दे देगा और थोड़ी सी हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, जिसका हमें और काम पड़ेगा। ठीक है, तो अगर ये जो न्यूक्ली है जिसके साइड ये कोलाइड होने वाला है, ये ड्यूटेरियम जो हम यहाँ पे बोल रहे हैं, अगर ये न्यूक्ली कैसी है? थोड़ी लाइट है, तो ये न्यूट्रॉन ज़्यादा एनर्जी लूज करेगा, और अगर ये न्यूक्ली हैवी है तो ये न्यूट्रॉन कम एनर्जी लूज करेगा। ऐसा हमें प्रूव करना है। समझ में आया कि नहीं? देखो बहुत सिंपल है, अगर आप वॉल के साथ कोलाइड होते हो तो आपकी वेलोसिटी इतनी चेंज नहीं होती। क्यों? क्योंकि वॉल बहुत बड़ी है। लेकिन एक बॉल अगर दूसरे बॉल के साथ कोलाइड हो तो दूसरा बॉल उसकी थोड़ी सी वेलोसिटी ले लेता है। ठीक है, कहने का मतलब क्या है कि आप जितना अपने जितने मास के साथ कोलाइड होंगे उतनी आपकी काइनेटिक एनर्जी जल्दी कम होगी। ऐसा हमें प्रूव करना है। देखिए मैं क्या ले रहा हूँ बच्चों, पहला जो पार्टिकल है वो हमारा न्यूट्रॉन है और दूसरा जो पार्टिकल है वो है ड्यूटेरियम। वो क्या है? ड्यूटेरियम। अभी ये जो न्यूट्रॉन है उसकी वेलोसिटी सोचो u1 है और इसकी वेलोसिटी 0 मीटर पर सेकंड। कब? कोलिजन से पहले। कोलिजन के बाद न्यूट्रॉन की वेलोसिटी सोचो v1 है, ठीक है, और ड्यूटेरियम जो कोलिजन के बाद उसकी वेलोसिटी सोचो v2 है, ठीक है। अभी कोलिजन से पहले मतलब कि काइनेटिक एनर्जी इनिशियली कितनी थी? हाफ। चलो ये न्यूट्रॉन जो है उसका मास मैं ले लेता हूँ m1 और इसका मास ले लेता हूँ m2, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी होगी half m one u one square. समझ में आया इनिशियली। अभी फाइनली कितनी होगी? तो फाइनली काइनेटिक एनर्जी होगी हाफ एम वन, वेलोसिटी कितनी है बच्चों? We one, तो we one square. मैं ये सारी किसकी बात कर रहा हूँ? ये मैं बात कर रहा हूँ न्यूट्रॉन की। किसकी बात कर रहा हूँ? न्यूट्रॉन की, ठीक है। अभी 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 kinetic energy finally upon kinetic energy initially, उसका अगर हम रेशियो ले तो क्या मिलेगा? देखिए हाफ कट हो गया, एम कट हो गया, तो हमें क्या मिलेगा? V one upon U one का स्क्वायर। अभी we one कैसे फाइंड करें? तो बच्चों V one is equals to, जो मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिख के रखा है, ये हमने पहले में डिस्कस किया था। देखिए you one तो है हमारे पास ऑलरेडी नॉन जीरो, लेकिन you to, you to का मतलब initial velocity before collision of the second, तो you to कितनी है? जीरो, तो ये डायरेक्टली कितनी हो जाएगी? जीरो। तो we one कितना मिला बच्चों हमें? M one minus M two upon M one plus M two into U one.
M one minus M two upon M one plus M two into U one. तो इसका मतलब क्या हुआ, kinetic energy final divided by kinetic energy initial is equals to, अभी V one upon U one, V one upon U one क्या होता है यहाँ पर देखिए, V one upon U one is equals to M one minus M two upon M one plus M two. समझ में आ रहा है कि नहीं? अच्छा, तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, M one minus M two upon M one plus M two उसका स्क्वायर। अच्छा, ये हो गया ratio of final kinetic energy divided by initial kinetic energy. पहला केस लेते हैं जिसमें ऐसा लेते हैं, let M two is equals to two M one. ठीक है, मतलब कि जो दूसरी न्यूक्ली है जिसके साथ ये कोलाइड होने वाला है उसका मास इससे नियरली डबल है। तो हमें क्या मिलेगा, K E final upon K E initial is equals to, देखिए ये M one minus M two करेंगे तो हमें क्या आएगा आंसर, देखिए M one minus two M one upon M one plus two M one का स्क्वायर। तो ये M one M one M one सब कट हो जाएंगे, one minus two minus one, लेकिन उसका स्क्वायर करेंगे तो वन, और one plus two three, three का स्क्वायर करेंगे तो नाइन। ठीक है, अच्छा अभी देखिए second case, case two, let M two is equals to twelve M one. सोचिए, ठीक है, मतलब कि दूसरा वाला जो मास है जिसके साथ हमारा न्यूट्रॉन कोलाइड होने वाला है वो न्यूट्रॉन से ट्वेल्व टाइम्स बड़ा है मास में। तो K E final upon K E initial अगर हम करना चाहे तो देखिए मैं क्या बोल सकता हूँ, M one minus twelve M one upon M one plus twelve M one उसका स्क्वायर। तो M one minus twelve M one तो इलेवन, और ये थर्टीन, इलेवन का स्क्वायर कितना होता है वन ट्वेंटी वन, और थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है वन सिक्सटी नाइन। ठीक है, अभी बच्चों मैं आपको ये दिखाता हूँ कि वन अपॉन नाइन कितना होता है। वन अपॉन नाइन तो nearly zero point one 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 ऐसा होगा, जीरो पॉइंट वन वन वन। ठीक है, और इधर one twenty one upon one sixty nine ये कितना होगा zero point seven one five. Okay बच्चों, ये जो आंसर जितना कम आता है इसका मतलब क्या है, सो, सोचो ये काइनेटिक ENERGY फाइनल अपॉन, देखो मैं थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ, ये है kinetic ENERGY final upon kinetic ENERGY initial, right. तो जितना डिनोमिनेटर सॉरी न्यूमरेटर जितना कम होगा उतना ये आंसर कम आएगा ना, मैथमेटिक्स उतनी तो आपकी आनी चाहिए। और जितना न्यूमरेटर ज्यादा होगा उतना ये ज्यादा होगा, समझ में आया कि नहीं। तो इसका मतलब क्या है कि पहले केस में kinetic ENERGY finally is much less as compared to kinetic ENERGY initial, ठीक है। और दूसरे केस में kinetic ENERGY finally is less than kinetic ENERGY initially. आप बोलोगे सर आपने दोनों में तो ले-, लेस कर दिया, हाँ दोनों में लेस ही होगा, लेकिन पहले केस में ज्यादा कम है और दूसरे केस में थोड़ा सा ही कम है। अगर काइनेटिक ENERGY कम हुई मतलब कि काइनेटिक ENERGY लॉस्ट हुई, ठीक है, काइनेटिक ENERGY लॉस्ट हुई। तो पहले केस में मास कम था, देखिए दूसरे मॉलिक्यूल का दो टाइम्स ही था और यहाँ पर ट्वेल्व टाइम्स, तो इसका मतलब हमने प्रूव कर दिया हाँ कि लाइट न्यूक्लियर जब होती है तब फाइनल काइनेटिक ENERGY मतलब कि हमारे न्यूट्रॉन की कम हो जाती है, मतलब कि वो बहुत लॉस्ट कर देता है अपनी ENERGY। समझ में आया कि नहीं अच्छे तरीके से आपको? ओके, तो इसका मतलब क्या है, हम ऐसा बोल सकते हैं हेंस प्रूव्ड। बच्चों ऐसी एनालिसिस करके बाद में उस मॉडरेटर में मटेरियल भरते हैं, ठीक है, ऐसे ही डायरेक्टली ऐसा नहीं कर देते कि चलो कौन सा मटेरियल चाहे तो ये मटेरियल हमारे दिमाग में आया तो डायरेक्टली भर देंगे, नहीं, ऐसी एनालिसिस करते हैं बच्चों। कहने का मतलब क्या है कि ये कोलिजन इतना इम्पोर्टेंट है कि आपको पचास साल के बाद बहुत ज़्यादा यूज होगा, बहुत बहुत ज़्यादा यूज होगा, ठीक है, अभी तो यूज होगा ही। ओके चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं, क्या दिया है। Consider the collision depicted in figure 6.10 to be between two billiard balls of equal mass m1 equal to m2. देखो मास क्या दिया है, equal billiard ball. The first ball is called as the cue while the second ball is called as the target. ये स्टेडी होगा, ये कैसा होगा, स्टेडी। कब? Before collision. The billiard ball, uh, sorry, the billiard player wants to sink the target ball in the corner pocket which is at an angle theta 2 is equal to 37. Theta 2 कितना दिया है, 37. Okay, which is okay. Assume that the collision is elastic and the friction and the rotational motion is are not important. Okay, कोई बात नहीं। Obtain theta 1, हमें theta 1 find करना है। बच्चों ये हमने अगले लेक्चर में डिस्कस किया हुआ था, कैसा, देखो अगर हम मोमेंटम को इक्वेट करें तो m1, देखो सबसे पहले तो मैं m1 equals to m2 is equals to m ले लूँ, तो m v बार इनिशियल की बात कर रहा हूँ, या तो वी आई बार अगर ले लो, is equals to m one v one F bar plus m, sorry m one नहीं, m one only, M only, sorry, और M V two F bar, bar क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि देखिए ऑब्लिक कोलिजन है, एम एम कट हो गया, तो हमारे पास क्या आया, V I bar is equals to V one F bar plus V two F bar, मतलब कि ये दोनों वेक्टर मिल के क्या बनाएँगे, वी एफ बार। दूसरा काइनेटिक एनर्जी को अगर हम देखें तो half M V one I square is equals to half M V one F square plus half M V two F square. अगर हम हाफ एम हाफ एम को कैंसिल कर दें तो हमें क्या मिलेगा, देखिए V one I square is equals to, sorry ये नॉट इक्वल टू जैसा दिख रहा है, is equals to V one F square plus V two F square. तो ये दो रिजल्ट से ये स्केलर रिलेशन है, ये कैसा रिलेशन है, स्केलर रिलेशन, और ये कैसा रिलेशन है, वेक्टर रिलेशन। तो देखिए ये साथ तभी पॉसिबल हो सकता है कि जब ये हो गया हमारा वी टू एफ, ये हो गया हमारा वी वन एफ, तो इन दोनों को मिला के ये हो गया हमारा वी वन आई, ठीक है। और ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब ये 90 डिग्री हो। कैसा हो, 90। कहने का मतलब क्या है कि ये एंगल भी कितना हो, 90 डिग्री, क्योंकि पाइथागोरस लगाएँगे तो V two F square plus V one F square is equal to V one I square, जो मैग्नीट्यूड है। और, अ, वेक्टर रिलेशन तो आपको पता ही है, triangle low, this vector plus this vector is equals to V one I. तो इसका मतलब क्या है, बहुत साफ है। यहाँ पर तो मैंने एक्सप्लेन किया, लेकिन बच्चों अब जब भी ऐसा एग्जांपल आए ना, डायरेक्टली शॉर्ट कर लेना। ये 37 है, ये पूरा 90 डिग्री होना चाहिए, ये पूरा कितना होना चाहिए, 90। तो थीटा 1 इज इक्वल्स टू क्या होना चाहिए, 90 माइनस 37, तो मतलब कि 53 डिग्री, ठीक है। बहुत सिंपल हो गया। देखिए, state if each of the following statement is true और false, give reason for your answer. ऐसा नहीं डायरेक्टली ट्रू फॉल्स बोल देना है, हमें रीजन भी देना है। In an elastic collision of two bodies, the momentum and energy of each body is conserved. तो फॉल्स। बच्चों आपने कोलिजन का लेक्चर मेरा अच्छी तरीके से देखा है तो डायरेक्टली आप बोल दोगे फॉल्स। क्यों? ईच बॉडी लिखा हुआ है इसीलिए। एक बॉडी दूसरे बॉडी पे फोर्स लगाती है तो इसका मतलब एक बॉडी के लिए दूसरी बॉडी का फोर्स एक्सटर्नल हो गया, तो एक्सटर्नल फोर्स रहेगा तब मोमेंटम भी चेंज होगा और एनर्जी भी चेंज होगी। ओके, हाँ।
The total energy of system is always conserved, no matter whatever internal and external forces are, uh, forces on the body are present. Okay, then true. Okay, ये law of conservation of energy है। Then after work done in the, ये law of conservation of energy ऐसा आप रीजन इसमें बोल सकते हो, ठीक है, बी में। Then C, work done in the motion of a body over a closed loop is zero for every force in nature. तो ये बच्चों फॉल्स हो गए, क्यों? कि नॉन कंजर्वेटिव फोर्स होता है तो उसमें वर्क डन जीरो नहीं होता। Okay, work done in close path is non zero for non conservative force. Okay, that is the reason. D, in an inelastic collision the final kinetic energy is always less than the initial kinetic energy of the system. True. क्यों? क्योंकि हमने बोला था ना कि थोड़ी सी काइनेटिक एनर्जी वो स्प्रिंग में रह जाती है, तो इसका मतलब क्या है, that part of kinetic energy, part of initial total kinetic energy gets converted in potential energy. Okay, इसीलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, देखिए क्या है। Answer carefully with reason. In an elastic collision of two billiard balls, is the total kinetic energy conserved during the short time of collision of the ball, that is when they are in contact? No. क्यों? देखो ये बॉल ओरिजिनल बॉल है, ये वाला बॉल भी ओरिजिनल बॉल है, लेकिन जब वो कोलाइड होंगे ना बच्चों, तब उनकी सरफेस थोड़ी यहाँ पर थोड़ी चेंज होगी, change in shape, change in shape, therefore change in potential energy, therefore total kinetic energy decrease. ठीक है, अब ये डिपेंड करता है कि जब वे सेपरेट हो गए तब उनके शेप ओरिजिनल आता है कि नहीं। अगर आ गया तो इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी भी फिर से वही जो होगी वही आ जाएगी। ठीक है, is the total linear momentum conserved during short time of collision of elastic collision of two balls? Yes, total linear momentum हमेशा कंजर्व रहता है। Why? Because no external forces are present. Then after, what are the answers to A and B for inelastic collision? Inelastic collision में भी ऐसा होता है कि टोटल काइनेटिक एनर्जी कंजर्व नहीं रहती। तो पहले का आंसर क्या है? नो, और दूसरे का आंसर क्या है? Yes, answer will not change. Okay, अभी ये डी देखते हैं। If the potential energy of the two billiard balls depends only on separation between their centers, पहला बॉल और दूसरा बॉल, उनके बीच का जो सेंटर का डिस्टेंस है उस पे, ये सोचो डिस्टेंस are है, उस पे पोटेंशियल ENERGY डिपेंड करती है। Is the collision elastic और इनइलास्टिक? सोचो कि पहले वो इंफिनिटी पे थे, कहाँ पे थे? इंफिनिटी पे। कोलाइड होने के बाद भी वो इंफिनिटी पे चले गए, पहले इंफिनिटी से ऐसे आ रहे थे और कोलाइड होने के बाद भी इंफिनिटी पे चले गए। कहने का मतलब क्या है, पहले जितनी पोटेंशियल ENERGY थी बाद में भी उतनी ही रहेगी। क्यों? पोटेंशियल ENERGY डिस्टेंस पे डिपेंड करती है। पहले भी डिस्टेंस इंफिनिटी था, बाद में भी इंफिनिटी हो गया, तो पहले पोटेंशियल ENERGY इतनी, बाद में भी उतनी, तो इसका मतलब पहले जितनी टोटल काइनेटिक ENERGY थी बाद में भी उतनी ही रहेगी। तो इसका मतलब क्या है, total kinetic ENERGY gets conserve. बस हमें यही तो देखना है कि काइनेटिक ENERGY में क्या होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये कोलिजन कैसा होगा, इलास्टिक कोलिजन। कैसा होगा, इलास्टिक, ठीक है। याद रखना लीनियर मोमेंटम तो इलास्टिक हो या इनइलास्टिक हो, दोनों टाइप के कोलिजन में कंजर्व रहता है, लेकिन काइनेटिक ENERGY किसमें कंजर्व रहती है, सिर्फ इलास्टिक में। ओके, टोटल काइनेटिक ENERGY की बात कर रहा हूं, अकेले एक बॉडी की नहीं। Okay, a molecule in a gas container hits the horizontal wall with a two with a speed 200 meter per second and angle 30 degree with the normal. Okay, चलिए, ये वॉल है और ये बॉल है। कोलाइड कितनी स्पीड से हुआ याद रखना, 200 मीटर पर सेकंड, कितने angle, 30 degree, and rebounds with the same speed. Okay, dish, कितनी स्पीड से, 200 metre per second. Is momentum conserved in the collision? Yes, अभी तो हमने बोला टोटल मोमेंटम कंजर्व होगा, जितना इसका मोमेंटम चेंज होगा उतना ही वॉल का मोमेंटम चेंज होगा opposite direction. Is the collision elastic और इनइलास्टिक? इलास्टिक। क्यों? वॉल की पहले काइनेटिक ENERGY जीरो, बाद में जीरो, फिर बॉल की पहले काइनेटिक ENERGY कितनी थी, kinetic ENERGY initially half M two hundred का स्क्वायर, फाइनल काइनेटिक ENERGY कितनी थी, हाफ एम टू हंड्रेड का स्क्वायर। आप बोलोगे सर 30 डिग्री, अरे काइनेटिक ENERGY में सिर्फ वेलोसिटी देखना है बच्चों, तो इसका मतलब final kinetic ENERGY is equals to initial. आप बोलोगे सर आपने तो सिर्फ एक ही चीज का काइनेटिक ENERGY को इक्वेट किया, टोटल दे-, देखना है ना, लेकिन वॉल का तो जीरो है। अरे अगर मेरे पास 100 रुपये, आपके पास कुछ नहीं, तो हमारा दोनों का मिलकर टोटल कितने रुपये हो गए, 100।
समझ में आया कि नहीं? मतलब कि बॉल के पास काइनेटिक ENERGY कितनी, half M into two hundred square, और बॉल के पास कुछ नहीं, तो टोटल कितनी, जितनी बॉल की है। Same to same after collision. तो इसका मतलब क्या हुआ कि बॉल की काइनेटिक ENERGY अगर सेम रहती है तो टोटल काइनेटिक ENERGY सेम रहती है, और टोटल काइनेटिक ENERGY अगर सेम रहती है तो कोलिजन कैसा होगा, इलास्टिक। ठीक है, समझ में आना चाहिए अच्छी तरीके से आपको। ओके, देखो डायरेक्टली आप सोच के बोलो अच्छी तरीके से। Two identical ball bearing in contact with each other and resting on a frictionless table are hit head on by another ball bearing of the same mass moving uh, initially with the speed v. Okay, देखो ये दोनों स्टेडी है और ये अकेला मूव कर रहा है, कितनी वेलोसिटी से, v। तो यहाँ पर मोमेंटम कितना हो गया, mv। If the collision is elastic, collision कैसा है, elastic. Which of the following is possible result after collision? Directly बच्चों काइनेटिक ENERGY पे अटैक करो, इनिशियल काइनेटिक ENERGY कितनी, तो हाफ एम वी स्क्वायर। यहाँ पर ये जीरो, इसकी नहीं, इन दोनों की वेलोसिटी कितनी है, we by two. तो यहाँ पर टोटल काइनेटिक ENERGY कितनी, तो पहले की half M we square by four, बच्चों वेलोसिटी we by two है ना, दूसरे की half M we square by four, तो कितना होगा, ओके हाफ हाफ कट गया तो M we square by four. अच्छा चलो दूसरे की बात करें, इसमें दो स्टेडी है और पहला जा रहा है, तो kinetic ENERGY total half M we square, इसमें तीनों जा रहे हैं, इसका मतलब काइनेटिक ENERGY टोटल कितनी होगी, three multiply by half M, velocity कितनी है we by three, तो मतलब कि वी स्क्वायर बाई नाइन, तो ये हो गया M we square by six. अभी ये जो ENERGY मिली उसको किसके साथ इक्वेट करोगे, इसके साथ, तो ये दोनों सेम हो गई, तो इसका मतलब ये जो सेकंड वाला है ये राइट है। ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया एग्जांपल लेके आए हैं। क्या है देखिए, bob A of the pendulum released from 30 degree to the vertical, okay, we, uh, to the vertical hits another bob B of the same mass. अच्छी तरीके से याद रखिए क्या रखा, क्या लिया है, same mass at rest on a table as shown in the figure. देखो ये पहले जो ये मास था वो स्टेडी था। How high does the bob A rise after the collision? ये कोलाइड हुआ इसके साथ, टीम कोलाइड होने के बाद बॉब ए कितना पीछे जाएगा, तो बच्चों कोलिजन इलास्टिक है, कोलिजन कैसा है? इलास्टिक है। फिर दूसरा सेम मास, सेम मास तो क्या होगा? एक्सचेंजिंग, एक्सचेंजिंग ऑफ वेलोसिटी, याद है ना? तो इसकी जो वेलोसिटी होगी ए की वो बी ले लेगा, तो कंडीशन कुछ इस तरह आएगी, ये हो गया ए और आगे चला जाएगा बी, तो ये कैसा रहेगा? स्टेडी। क्यों? क्योंकि ए ने किसकी वेलोसिटी ली? बी की। बी पहले कैसा था? स्टेडी, और ए कैसा था? मूविंग। लेकिन अब बी क्या हो जाएगा? मूविंग, और ये स्टेडी। हमें ऐसा पूछा है कि ये कितना ऊपर जाएगा? अरे भैया वो स्टेडी हो जाएगा, मतलब कि A will not rise at all, A will not rise at all, ठीक है। हाँ। देखो अगर पिछले वीडियो देखे तब भी ये सब कुछ आएगा, ठीक है, वरना नहीं आएगा बच्चों, बोल रहा हूँ। ओके चलिए, अब bullet of mass 0.012 kilogram. अच्छा एक बुलेट है जिसका मास कितना है? 0.012 kilogram and horizontal speed 70 metre per second. Okay, velocity of bullet कितनी है? 70 metre per second. Strikes the block of a wood of mass 0.4 kilogram. Okay, mass of block, ऐसा ब्लॉक लिख रहा हूँ, कितना है? 0.4 kilogram and instantly come to rest with the rest with respect to the block. अच्छा कुछ समझ में आया? देखो मैं यहाँ पे डायग्राम ड्रॉ करता हूँ, आपको थोड़ा सा शायद थोड़ा सा स्ट्राइक हो। ये वुडन ब्लॉक है, ये है बुलेट जो कितनी स्पीड से आ रही है? 70 मीटर पर सेकंड। ये कैसा है? स्टेडी है। अब ये आ गई और इसके अंदर घुस गई, बाहर निकल ना पाई, तो ये ब्लॉक इधर आया, ओके ठीक है। और ब्लॉक आया इतना ही नहीं, ब्लॉक के साथ बुलेट भी आई, बुलेट हिल रही है, ब्लॉक भी हिल रहा है, लेकिन ब्लॉक और बुलेट अगर इन दोनों एक दूसरे को देखेंगे तो वो दोनों एक दूसरे को स्टेडी पाएँगे। कहने का मतलब है ये केस किसका है? कंप्लीटली इन इलास्टिक कोलिजन। कैसा? कंप्लीटली इन इलास्टिक कोलिजन का है। मैंने बोला था ना कि दोनों एक दूसरे के साथ चिपक जाएँगे ऐसा। ओके, फिर क्या दिया है देखिए, the block is suspended from the ceiling by means of thin wires. Calculate height to which block rises. अच्छा, तो ब्लॉक कितना हाइट गेन करेगा वो हमें फाइंड करना है। Also estimate the amount of heat produced by the block. तो सबसे पहले तो बच्चों जैसे ही ये हीट करेगी तो यहाँ पर कितनी वेलोसिटी होगी वो हमें फाइंड करना है। तो मैं यहाँ पे देखिए M one U one plus M two U two is equals to M one plus M two into V. चलो आपको कुछ समझ में आया? नहीं? चलिए मैं आपको एक बार फिर से समझा देता हूँ। ये बुलेट है, इसका मास मैं लगता हूँ, लिख रहा हूँ एम वन और जिसकी वेलोसिटी you one, ठीक। फिर ये ब्लॉक है जिसका मास मैं रख रहा हूँ एम टू और उसकी वेलोसिटी you to, हालांकि वो ज़ीरो है। तो ये हो गया बात कब की, बिफोर कोलिजन की। उसके बाद में दोनों एक साथ क्या हो गए, अटैच हो गए और दोनों की कंबाइंड वेलोसिटी कितनी हो गई, v। इसीलिए यहाँ पर combined mass m one plus m two लिख दिया। अब तो समझ में आया? ओके। अभी mass of m one, bullet का मास कितना है, चलिए देखते हैं। 0.012 किलोग्राम, 0.012, ठीक, उसकी velocity 70। Mass of block 0.4 और उसकी वेलोसिटी 0। अभी m one plus M two zero point four one two बोल सकते हैं इंटू we. तो 0.012, ठीक है, 0.012 इंटू 70, तो कितना आंसर आएगा, 0.84 is equal to, देखो ये टर्म तो ज़ीरो हो गई, is equals to 0.412 V। तो वी कितना मिला, 0.84 डिवाइडेड बाय 0.412, तो 2.038 मीटर पर सेकंड। तो इतनी स्पीड से वो राइज करना शुरू करेगा, ठीक है। और यहां पर वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो। तो इसका मतलब क्या है, that kinetic energy gets converted in potential energy. बच्चों यहाँ रेफरेंस लेवल ले लो, क्या ले लो, रेफरेंस लेवल। तो अगर रेफरेंस लेवल लेते हो तो जहां पर हीट हुआ वहां पर पोटेंशियल एनर्जी तो जीरो है, सिर्फ काइनेटिक एनर्जी है, कितनी है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है, प्लस जीरो, पोटेंशियल एनर्जी का जीरो है, ठीक है। फिर यहाँ पर जब आ गया उस टाइम पर पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, एम जी एच। बच्चों यहाँ पर एम क्या होगा, दोनों का मास लेना पड़ेगा, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये एम कट हो जाने वाला है, प्लस वेलोसिटी जीरो हो गई ना, देखो इसलिए तो वहां स्टॉप हो गया। अभी इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो देखो एम एम कट हो गया, तो V square upon two G is equals to क्या मिलेगा बच्चों हमें, एच। अभी वी स्क्वायर मतलब कि 2.038 उसका square divide by two into nine point eight, ठीक है। आप ये ट्राई कीजिए, तो अगर आप ट्राई करोगे, आ, 2.038, ठीक है, into two point zero three eight divided by two divided by nine point eight, तो आपको आंसर मिलेगा zero point two one one nine metre. कहने का मतलब क्या है कि 21.2 सेंटीमीटर ये ब्लॉक उतना ऊपर जाएगा। अच्छा, हमारा क्वेश्चन थोड़ा तो सॉल्व हो गया, लेकिन एक बात और है, क्या है, estimate the amount of heat produce. देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, पहले कितनी वेलोसिटी थी 70, बाद में कितनी वेलोसिटी हो गई 2.038। तो पहले जो काइनेटिक एनर्जी होगी उसको अगर हम देखें, पहले काइनेटिक एनर्जी इनिशियली कितनी थी, तो हाफ एम वी स्क्वायर करें, हाफ एम, तो अकेली बुलेट ही मूव कर रही थी, याद करो बुलेट मूव कर रही थी, बुलेट का मास कितना था 0.012 और उसकी वेलोसिटी 70, तो 70 इंटू 70, तो बच्चों 0.012 into 70 into 70 divided by 2, तो 29.4 जूल। ठीक है, ये कब की बात कर रहा हूँ बच्चों मैं, बिफोर कोलिजन। अभी काइनेटिक एनर्जी फाइनली मतलब कि आफ्टर कोलिजन, तो उस टाइम पर हमें हाफ एम वी स्क्वायर रखना होगा, तो मास हमें 0.012 नहीं रखना होगा, वो ब्लॉक भी उसके साथ था, तो 0.412 और वेलोसिटी कितनी 2.038 उसका स्क्वायर। समझ में आया कि नहीं? अच्छा, आपको पता होना चाहिए ये सब। तो देखिए क्या होगा, 0.412 इंटू 2.038 इंटू 2.038, ठीक है, डिवाइडेड बाय 2, तो 0.855 मिलेगा फाइनली। तो काइनेटिक एनर्जी कम हुई ना, तो इसका मतलब क्या है, lost of kinetic energy gets converted in heat energy, in heat energy, therefore heat energy equals to 29.4 minus 0.855।
Then you will get answer nearly 28.5 joule. कितना आंसर मिलेगा बच्चों आपको? 28.5 जूल। आप बोलोगे सर यहाँ पर आप lost of kinetic energy converted in heat energy बोल रहे हो, पहले पोटेंशियल एनर्जी बोल रहे थे, कुछ समझ में नहीं आया। बच्चों यहाँ काइनेटिक एनर्जी थी, यहाँ भी काइनेटिक एनर्जी थी और यहाँ पोटेंशियल एनर्जी। पहले इनिशियल काइनेटिक एनर्जी या फाइनल काइनेटिक, यहाँ से यहाँ काइनेटिक एनर्जी कम हुई ना, तो ये जो लॉस हुआ ये किसमें कन्वर्ट हुआ? हीट में। और ये जो काइनेटिक एनर्जी बाद में ये भी जीरो हो गई, तो ये किसमें कन्वर्ट हुआ? पोटेंशियल। ठीक है, ओके। अच्छा देखिए example, A bolt of mass 0.3 kilogram falls from the ceiling of an elevator. Okay, mass कितना दिया है? 0.3 kilogram. Moving down with an uniform velocity 7 meter per second. It hits the floor of the elevator. Length of the elevator is a 3 meter. अच्छा कितनी हाइट से गिरा बच्चों? 3 मीटर की। ये एलिवेटर है, ऊपर से कोई बॉल ढीला हो गया है कैरेक्टर की तरह और यहाँ पर नीचे गिर पड़ा। ठीक है, ये कितनी स्पीड से जा रही है? 7 मीटर पर सेकंड। याद रखना बच्चों, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे खड़े हैं, तो हमारे लिए जो भी वेलोसिटी होगी वो यहाँ पर अंदर क्या बन रहा है उसकी होगी। ठीक है, what is the heat produced by the impact? अच्छा, elevator and does not rebound, वो रिबाउंड नहीं हुआ, मतलब कि उसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई। आप इसको बिल्कुल मत सोचना, क्योंकि यहाँ पर 7 मीटर पर सेकंड थी जब वो रिलीज हुआ था तब, और गिर गया तब भी उसकी स्पीड तो 7 मीटर पर सेकंड थी ही। कुछ समझ में आया? ठीक है, लेकिन जब हम देखेंगे तो काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी। ठीक है, तो हमें क्या फाइंड करना है? हीट प्रोड्यूस, हीट प्रोड्यूस्ड। तो heat produced is equals to change in kinetic energy. तो half m v square minus zero, half m v square initial की मैं ले रहा हूँ, ठीक है, नेगेटिव वैल्यू नहीं लेना है इसीलिए। तो is equals to half mass कितना है? 0.3। अभी वेलोसिटी तो है नहीं, तो वेलोसिटी कैसे फाइंड करें? तो v square is equals to two g h, याद कीजिए इक्वेशन। तो टू जी एच में यहाँ पे रख, रख देता हूँ 0.3 into two into ten into three, क्यों थ्री टेन क्यों? जी की वैल्यू।
ओके, तो ये हो गया टू कैंसल थ्री, ओके ये जीरो पॉइंट थ्री टेन के साथ, तो ये हो गया नाइन जूल। कितना हो गया? नाइन जूल, ठीक है। अगर एलिवेटर स्टेडी होती है, मूव होती, कोई नहीं फर्क पड़ता, इतना ही एनर्जी लूज होगी। अगर स्टेडी होती तो, तो इसका मतलब यहाँ पर इनिशियली जीरो मीटर पर सेकंड होता और यहाँ पर भी जीरो, लेकिन मूव कर रही है तो सेवन और सेवन, तो उसमें कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है, इसीलिए, ठीक है। ओके चलो इस एग्जांपल को देखते हैं। देखिए ये लास्ट एग्जांपल है, a ball moving with velocity 12 metre per second. चलो कितनी वेलोसिटी से गया? 12। Collides with another identical stationary ball. ये स्टेशनरी है बच्चों, देखो मैं आपको कंसेप्ट एक्सप्लेन करूंगा, सॉल्व आपको करना है, ठीक है। इसको after the collision they move in X Y plane as shown, दिख रहा है आपको 30 30 degree. Find the speeds of the ball after the collision. तो किस तरह फाइंड करना है, तो इसको v1 के दो कंपोनेंट निकालो, ये जो है v1 इसके दो कंपोनेंट निकालो, ये हो गया v1 cos 30, ठीक है, ये हो गया v1 sin 30, ठीक है। फिर v2 के भी दो कंपोनेंट निकालो बच्चों, ये v2, तो ये हो गया v2 cos 30 और ये हो गया v2 sin 30 degree. चलो इतना समझ में आया, ठीक है। अभी देखिए ये जो पहला बॉल है जो 12 मीटर पर सेकंड से यहाँ आ रहा है, तो इनिशियली सिर्फ कौन सी डायरेक्शन में मोमेंटम है, सिर्फ एक्स डायरेक्शन में। तो अगर हम ऐसा सोचे इन एक्स डायरेक्शन, तो इनिशियली कितना मोमेंटम था, तो, अ, मास कितना m इंटू वेलोसिटी, तो 12 m था, और बाद में कितना, तो v1 cos 30 plus v2 cos 30 into m। क्यों? क्योंकि मास सेम है इसीलिए। तो आपको यहां से एक इक्वेशन मिलेगा बच्चों, क्या, 12 is equals to v1 plus v2 cos 30। मैं आपको बोल देता हूँ, ये इक्वेशन मिला। अभी y direction में तो कुछ नहीं हो रहा है, इसलिए हम क्या लिख सकते हैं, in y direction 0 is equals to v1 sin 30 minus v2 sin 30। देखो sin 30 sin 30 cancel हो गया, तो इसका मतलब v1 is equals to v2 is equals to v ले लो, तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, देखिए 12 is equals to 2v cos 30 तो इससे आप v easily find कर सकते हो। हाँ, तो v हो गया, दोनों की स्पीड कैसी रहेगी, सेम रहेगी। कितनी रहेगी, cos thirty root three by two होता है तो twelve by root three answer आएगा। देखो मैंने सॉल्व भी कर दिया। Okay, also decide whether the collision is elastic और नॉट। देखो इसकी वेलोसिटी हमें सॉल्व करनी है तो कितना आएगा, sorry kinetic energy half m और ट्वेल्व का स्क्वायर कितना होता है वन फोर्टी फोर। इसकी काइनेटिक एनर्जी हमें सॉल्व करनी है तो कितना, हाफ एम, इसकी वेलोसिटी कितनी थी, देखिए ये ट्वेल्व ये कट हो गया, तो यह क्या आएगा सिक्स, फिर ये रूट थ्री बाई टू आएगा ना कोस थर्टी, कोस थर्टी कितना आएगा रूट थ्री बाई टू, तो टू इसके साथ ट्वेल्व बाई रूट थ्री आएगा कि नहीं, तो ट्वेल्व बाई रूट थ्री का स्क्वायर तो one forty four by nine, इसका भी हाफ एम वेलोसिटी का स्क्वायर मतलब कि one forty four by nine. अगर हम इन दोनों को ऐड करेंगे, ये क्या है टोटल काइनेटिक एनर्जी फाइनली, और ये क्या है टोटल काइनेटिक एनर्जी इनिशियली। अगर इन दोनों को ऐड भी करते हैं ना बच्चों, तो देखिए ये हाफ हाफ चला जाएगा, वन फोर्टी फोर बाई नाइन, ये सिक्सटीन नाइन या वन फोर्टी फोर होता है, तो ये सिक्सटीन एम हो गया और ये भी क्या हो गया सिक्सटीन। तो kinetic energy initially, total kinetic energy initially कितना था, अब ये वन फोर्टी फोर बाई टू कर दो तो आपको मिलेगा सेवेंटी टू एम, और टोटल काइनेटिक एनर्जी फाइनली ये कितना मिला थर्टी टू एम। तो मतलब कि दोनों सेम नहीं है, तो इसका मतलब ये इलास्टिक कोलिजन नहीं है। ठीक है, इस टाइप के एग्जांपल आप सॉल्व कीजिए तो आपको कोलिजन में और कॉन्फिडेंस आएगा। ठीक है, थैंक यू एंड नमस्कार।